हर इनसान खुद को फेट रखने में सबसे आगे होते हैं लेकिन कई बार बिजी लाइप के चक्कर में वो अपना ख्याल रखना भूल जाते हैं और परिणाम सरूप उनका बजन बढ़ने लगता है थोड़ा बजन बढ़ना ठीक होता है लेकिन बजन जब चर्बी के रूप में बढ़े तो ये चिंते का भी साही हो जाते है और आपको पता होगा किसे भी इनसान को चर्बी बिल्कुल भी पसंद नहीं होती लेकिन कामकाज के चक्कर में वो आपना ध्यान नहीं रख पाते है और बढ़ती चर्बी के चपट में आ जाते है ऐसे में अगर आपको भी चर्बी या बढ़ता वजन परिसान कर रहा है तो आप कुछ उपाई को फॉलो कर सकते है जैसे कि ब्रेकफास्ट करे जब चर्बी बढ़ने लगते है तो कुछ लोग ब्रेकफास्ट करना छोड़ देते है जिससे उन्हें कमजोरी आने लगती है लेकिन इससे चर्बी कम नहीं होता है इसलिए रोजना हिल्दी ब्रेकफास्ट करना चाहिए healthy breakfast आपकी body को पसकत्त मिल जाते है और इससे आप दिन भर energy से भरपूर रहते है इसके अलबा आपका चर्वी भी कम होने लगता है friends, फीट होने के लिए diet करना जरूरी नहीं है बलकि इसके लिए आपको एक अच्छा plan बनना चाहिए जिसमें आप हर दो घंडे में कुछ न कुछ खाते रहे हाला कि ये भी ध्यान दे कि ज्यादा heavy भजन ना करे बलकि आप snacks बगरा ले ले इससे आपका metabolism को बढ़ाते है और fat तेजी से गायव होता है ऐसे में हर दो घंडे में कुछ न कुछ जरूर खाईए योदि आप सच में बजन घंड़ना चाते है तो आपको मीठे से दूर रहना पड़ेगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप फिकी चाय पिए बलकि मीठाई बगरा ना खाए दरसल ज्यादा सुगा लेने की बज़े से fat बढ़ता है और इससे पेट के आसपास की चर्वी बढ़ती है जिससे आपका लोग खराब होता है इसलिए ज्यादा सुगर से दूर रहे ज्यादा लोग बजन घटाने के लिए green tea का सारा लेते हैं और उसे रोजना दिन में पीते हैं लेकिन अगर आप रात को green tea पीओगे तो आपका फेट तेजी से गायब होगा दरसल अगर रात को सोने से पहले अगर green tea पीते हैं तो रात भर फेट बायन का process चलता रहता है और इससे आपका बजन तेजी से कम हो जाएगा जो लोग तीखा खाना खाते हैं उनका metabolism 8% ज्यादा तेज हो जाते हैं और अगर तीखा खाना रात को खाया जाए तो ये सोने पर सुआगा होता है तीखा खाने से आपका बजन तेजी से कम होता है और इससे आपकी चर्वी भी कम होती है इतना ही नहीं तीखा खाने से कई बिमारिया आपसे दूर रहते हैं फ्रेंड्स सस रहने के लिए अच्छी नींद लेना जरूरी होता है इसलिए हर किसी को रोजना 7-8 घंडे की नींद लेना चाहिए नींद अच्छी होने से फैड़ बन तेजी से होता है और आपकी चर्वी फटावट गायव हो जाते है इसके अलावा अच्छे नींद से स्ट्रेस भी गायव हो जाते है जिससे आपके दिन भी अच्छा लगता है इसके लिए आप अंधरे में सोए क्योंकि रोसनी से आपका नींद तूट जाएगा जो कि अच्छा नहीं है योधि खाने से ठीक एक घंडे पहले सूप पिया जाए तो खाना तेजी से बच जाता है और आपका चर्वी भी गायव हो जाता है ऐसे में हम नहीं कह रहे कि बलकि रिसार्च से खुला सा हुआ है इसलिए रोजना खाने से ठीक पहले सूप पिना चाहिए ताकि आपका भजन कंट्रोल में रहे ये बन में हसना भी बहुत जरूरी होता है इसलिए रोजना खुल कर हसने से फैट बर्ण होता है ऐसे में आपको रोजना खुल कर हसना चाहिए इसके लिए आप मित्रों से बात करे या अपना पसंदिते कॉमेडी सो बगरा देखे ताकि आप खुल कर हस सके और ऐसा होने से आपका फैट तेजी से कम होगा फैट बन करने का सबसे अच्छा तरीका खुब पानी पिए इसके लिए हर किसी को दिन में 8-10 गिलास पानी पिना चाहिए इससे आपका चर्वी दूर हो जाएगा निलरंग की प्लेट में खाना खाने से आपको भूख कम लगेगा तरसल रिसाज की माने तो अगर चटक रंग के प्लेट में खाना खाये जाए तो भूख कम लगते हैं जिसके बज़े से आप कम खाना खाएंगे और इससे आपका फैट और चर्वी दोनों दूर हो जाएगा इसके अलवा अगर आप रोजना हलका फुल का बयाम करेंगे तो आपका बजन यानि शर्वी तेजी से घटने लएगा तो फ्रेंट्स आप मुझे बताए आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो कॉमेंट करके आपका प्यार जरूर दीजिएगा मैं आपका कॉमेंट का इंतजार करूंगा चैनल को सब्स्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपनी फ्रेंड्स को सेयार करें परिवार के सभी सदुस्तों के ये वीडियो दिखाएए इतनी important information सबके पास होनी बहुत ही जरूरी है मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक खुस रहे हिल दी रहे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सूव हो